आरती उतारो श्री राम रगुवर के श्री राम रगुवर के गुरुवरे, आज सिध्धार तधमवाद, महराज के साथ शाक्षिनयाय सभा में जा रहे हैं, इन्हें आशिरवाद दीजी, सिध्धार, गुरुवरे के पाउंच हूँ, शदा यूशी भवर, तेर तिमान भवर, बुल देउता, सुर्य समान, ते जस्वी भवर, दीजीए? प्रसाथ? नहीं, आशिरवाद. मेरा आशिरवाद सुर्स सदा आपके साथ है, कुमार. कहां आपका आशिरवाद? मुझे तो नहीं देख रहा. क्तिया नहीं एन सब आजाने के लिए आपूशन पहनने के माहाँ? क्यों? तभी तो तुम युवराज लगोगी. तो क्या अपूशन न पहनने से युवराज युवराज नहीं होते? तुम्हारा नाम सिध्धार्थ नहीं, प्रेश्ण होना चाहिए था महादेवी, युवराज को काला ठीका लगा दे, कहीं इने आपी की दृष्टी ना लग जाए लीजे देव, युवराज नया सभा जाने के लिए सज्ज है मुझे इतने आप उशन पेनाती हैं, ति अब तुम्हें डंग सिखेंगी ना सको हुआ उत्र, तुम यूराज हो, इतना बोश तो तुम्हें उठाना ही होगा चले चत्री ऐसे नहीं है, ऐसे चलता है आप सभी का कपिल वस्तु की न्याय सभा में स्वागत है और स्वागत है हमारे युवराज सिधार्द का और कुमार देवदत का भी जो आज प्रथम बार कपिल वस्तु की न्याय सभा में उपस्थित हुए है उपस्थित होंगे ऑप दोनों किसान अपनी अपनी न्याय याचना लेकर महराज के संभुख उपस्थित होंगे प्रणाम महराज क्या याचना है महराज मेरी याचना इस कुशल के विरुद्ध है इसने मुझसे पिछले वर्ष अनाज उधार लिया था ये कहकर कि वो अनाज इस वर्ष मुझे लोटा देगा मगर महराज आज तक इसने वो अनाज मुझे लोटाया ही नहीं कैसे लोटा हूँ महराज, पिछले दो साल से उपज नश्ट हो रही है, इस साल में कुछ हाथ नहीं लगा ये आसत तो बोलना है महराज, आप चाहें तो अपने सिपाई से पूछ सकते हैं, जब सिपाई इसे लेने आया था, उस समय भी ये अपने गहों को तेल लगाकर उसे बोरियों में बर रहा था महराज, मेरे पास दो इवोरी गहों है, उसी से मैं अपने परवार का पोशन पूरे पर्ष करूँगा महराज, कहों को तेल लगा के इसलिए लग रहा था कि बहु खराब ना हो, और आपके सिपाई मुझे पकड़ के या ले आए, तो दो बोरी गहों भी में इनको देदू है, अब महराज नयाय करेंगे, यवराज सद्धार्थ, कुमार देवदत, पहले मैं नयाय दूँगा, आवश, महराज, मेरा मत है कि हम नयाय क्शत्री अवधी से करें, कुषन ने गौरी को दिया वचन, पूरा नहीं किया, इसलिए कुषन को अपना खेत, गौरी को देना महराज, ऐसा नयाय न करें, महराज, हम नष्ट हो जाएंगे, दया करें, दया करें, महराज, कुमार सद्धार्थ, तुम कहो, महराज, यदि कुषल गौरी को गेउ दे देगा, तो अपने परिबार का पेट कैसे पालेगा, खेत दे देगा, तो अनाज कहां से उगाएगा, और गौरी को उसका अनाज कहां से लोटाएगा, वैसे भी, गौरी के पास अनाज का अभाव नहीं, इसलिए मुझे लगता है कि कुशल की अनार्ज लोटाने के अवदी बढ़ा दी जाए मैं देदत के नियाए से सहमत हूँ यदि व्यापारी अपना वचन पूर्ण नहीं करेगा तो राज्य का व्यापार रुप जाएगा इसलिए कुशल को गवरी को कुछ नकुछ तो देना ही होगा शमा करें महराज चलते समय मेरे पास जितने पंड थे वो सब गवरी को दे दिये मैं महराज इसने मुझे कुछ नहीं दिया महराज गवरी असत्य कह रहा है महराज मैं असत्य क्यों बोलूगा महराज आप कहें तो मैं सत्य का पता लगा सकता हूँ खीक है तो करो परख कौन है सत्य और कौन सत्य सिक्के दुबारी इन्तु यूगराज ये सिक्की तो मेरे है इस बात का क्या प्रमाण है कि ये सिक्के कुशल के ही है क्योंकि जब कुशल ने सिक्के दिये तब वो गेहू को तेल लगा रहा था और तेल सिक्कों पर लगा है ये सिक्के कुशल के ही है महाराज कुशल की इस से ये प्रमानित होता है कि कुशल ने गौरी को सिक्के दिये थे और इसके नियत में कोई खोट नहीं कुशल के आनाज लोटाने की आवदी बढ़ा दी जाती है और गौरी को असत्य बोलने के लिए दस कोड़े मारने का दंड सुनाए जाता है नहीं माराज मुझे शमा कर दो है तस सिक्तों के लालज ने मुझे अंसा बना दिया माराज अंसा बना दिया मैं अगर आज के बाद असत्य बोलो तो मेरे अनाद और खित सब आपके माराज गौरी को शमा कर दीजिए अबसे वो कभी असत्य नहीं बोलेगा तोरी में तुम्हें च्छमा कर सकता हूं यदि इस नियाय सभा में कोई तुम्हारा उत्तरदाई तवलेता है तु दोबारा जूट नहीं बोलेगा हाँ माराज तुम्हारा उत्तरदाईत्व लेने के लिए कोई तयार नहीं इसलिए तुम्हें दस कोड़े मारने का तंड भाराज गौरी का उत्तरदाईत्व मैं लेता हूं आज से कभी असत्त्य नहीं बोलेगा सिथार्थ पताया उत्तरदाईत्व लेने का अर्थ क्या है यदि गौरी ने दोबारा असत्त्य कहा तो कोड़े तुम्हें खाने होंगे हाँ जेश्ठा पर गौरी तो यातना से बच जाएगा ना यूराश जास्की जाहो यूराश की जाहो यूराश की जाहो जाहे लाक्ष जतन कर ले राजन तेरा पुत्र संग्यासी बनेने सारी नगर में सिथार्थ की न्याय कुशल्ता की चर्चा हो रही है पूरा कपिल वस्तु खोशे क्या हुआ देव यू मना शान्त है आस तो आपके शत्रिय ने पूरी न्याय सभा जीत ली न्याय करना शत्रिय का लक्षन है और बुद्धि पूरवक न्याय करना ज्यानी का लक्षन परन्तु अपराधी का उत्तरदाई को लेना करुणा का लक्षन है प्रजापती और राज करुणा से नहीं चलता राजा को वजर से भी कटो रोना चाहिए जब अफराधी के चमड़ी पर कोड़े पड़ते हैं तो उसे उसकी पीड़ा नहीं आपने न्याय के गर्फ क्यानुबुती होनी चाहिए किन्तु देव युवराज अभी बालक है और सुभे की धूप कच्ची ही होती इसी कच्ची धूप को प्रकर करने का समय आ गया है वज़ापती ठीक कहा हम सिद्धार्थ को तक्षिला के गुरुकुल भेजी सिद्धार्थ तक्षशिला नहीं जाएगा तो क्या आप सिद्धार्थ को गुरुकुल की शिक्षा से वंचित रखेंगे मैं उसके लिए यहीं गुरुकुल बनाऊंगा मेरी आखें ही उसके लिए तक्षशिला होगी हमारे कुल के सभी बालक एक साथ यही पढ़ेंगे कपिल बस्तु मैं भूजन पर क्रोध नहीं करते देता था क्यों नहीं करूँ? मुझे सब पर क्रोध आ रहा है महराज भी सहमत थे फिर भी प्रजाने सिधार्द किराम की जैजेकार की क्यों? मा सु पोचो, देवधत इस भाती रोते नहीं अब तुम बड़े हो गया यदि आप महराज से बड़े होते तो राजगद्धी हमारी होती देवधत सची तो कह रहा है वो इस भाती बड़ा होकर भी देवता छोटा नहीं बनता आप इसके पिता हैं आपके आखों में इसके आस्वों का कोई मूली नहीं क्या चाहते हैं आप कि देखद्धी सिधात के पीछे पीछे घुमता रहे जैसे के आप महराज के पीछे गुमते हैं मंगला अब देखना देवधत के आस्वों का मूल्य कौन चुकाता है महराज शिद्धोधत पत्वा जुवराज सिधार्थ पत्वा जुवराज सिधार्थ लेगे महराज जेओ कित्ते हो है रत्ती भर भी अन्तर में ज्यान रहे, किसी को पता ना चले महराज, अगर मूव बंड करने का कुछ मूह ले मिल जाता तो… रिणितों मैं स्वयम भी ने रखता अगरे! अगरे विड्र, बिष्मार। इदे, उदे, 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 उदे… इदे, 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 इदे… इदे, इदे… खेलो गें हमारे साथ? कुमार, वहां मत जाये, वहां युगराज खेल रहे हैं हाई, जल कहüstupun म stewards OK, कमENE पुले दिख्यावास, stimulate- दिख्यू करें, महाधेवी. क्या नाम है तुम्हारा? चन्ना, चन्ना महादेवी ये तुम्हारा पुत्र है सूर्या? जी भीतर आओ, जी नहीं उराज, मैं आठीक हूँ वो सार्थी पुत्र है, वो भीतर नहीं आ सकता क्यों? वो ओची जात के हैं, उन्हें छोते नहीं ओची जात? ये जात क्या है? जैसे आप योवराज हैं, और वो सार्थी पुत्र है? तुम्हों, वो मुझसे भिन कैसे? आपका जन्म राजप्रासाद में हुआ है, इसलिए आप योवराज हैं और वो छोटे घर में रहता है, इसलिए ये सार्थी पुत्र है इसमें क्या भिनता है गाव होने पर उसे भी तो रखताता है जब आप बड़े हो जाएंगे तो अपने आप समझ जाएंगे कर मैं तो अभी समझना चाहता हूँ अरे नहीं नहीं उराज यह क्या कर रहें आप हमें नहीं चुते हम उची जातिके हैं हमें चुना पाप है आज यदी यह मुझे चूता नहीं तो में बच्चता कैसे मैं तो घाल हो जाता महाँ देवी देवदत कैसा है? उन्हें अधिक चोट आई है और यह बात तुम मुझे अब बता रही हैं चल देवदत महाराज को पता चलेगा तो क्या होगा तुम्हें पता है? देवदत कैसा है नुगला दीदी? देखो न सिधार्थ को बचाते बचाते घोड़े पर से गिर गया भाईयों का प्यार तो देखो जरा सिधार्थ तुम ठीक तो हो यह हटाव इसे यहां से इसी के कारण सब कुछ हुआ यही बीच में आ गया था और मैं अश्वली अंद्रन को बेठा और किम बड़ा हटाव इसे यहां से ओशी जात यह मेरे साथ है ज्यूष्ता यदि यह तुमारे साथ है तो मैं तुमारे साथ नहीं धीवदत क्या कह रहे हो नंक्यों जय बात मीरामिर lip कोई बात का शंटोश उच हें कि दोनों कुमार सवस्थ हैं एक बात और मंगला दे दी येधा महरास तक न पाँच को आ lados अकारण ही उव्राज को लेका चिन्तित हो जाएंगे। मैं भी तो यही चाहती हूँ, कि महाराज को पता ना चले। देवदत! अच्छा उसर्च लगया हाथ से, अन्यता आज तो मेरा आखेट बनी जाता। आखेट करना है, तो धैरे रखना सीखो, अन्यता स्वयम ही आखेट बन जाओगे। दवरु नंदन? जी? ची, कहिए क्या आदेश है? महाराज के आदेश का पालन होना चाहिए। जी? हम सब कहां जा रहे हैं? हम सब कहां जा रहे हैं? हम सब हर वर्ष की भाती वप्रमंगल उत्सब के लिए जा रहे हैं। तो क्या हर वर्ष की बाती आमिताबुआ भी आएगी। हाँ, आएगी। अर यशोद्रा? वो भी आई। हरी हिरोमा अगनेंडो दाम्पोरा दादे हव्यावाहमु पप्रावे देवाप आशार्यादे। महाराच, खेतों के उपज फूले फले, इसलिए भगनी व ब्रामनों को भोदान दीजी। परन्तु हमारी भगनी अभी तक देवदा से आई नहीं, गुरुवारी। यह शोद्रा, क्या ये तुम्हारा हाती है? हाँ, कुंच है इसका नाम। क्या ये मेरा मित्र बनेगा? हाँ, बनेगा। वैसे तो वो रत्य या पालकी से आती है, इस बार वो हाथी पर कैसे आई? ये आती जान बूचकर हमें नीचा दिखाने भेजा है महाराज दंडपानी ने, जिससे ये सिद्ध हो जाए, क्यों हमसे अधिक थनी है। या अधिने महाराज उनका अंकार है। पल्लू से ढगती है मेरी पुत्री को, इसका आर्ष जानती हो? क्या? अब तो ये तुम्हारी हुई। तुमसे किसने कहा कि ये पराई है। ये तो पहले से ही हमारी है। क्यों ये शोद्रा? भाया, हर वर्ष की भाती, इस वर्ष भी कपलवस्तू के खेतों की उपज फले-फुले। पूलर कोश्सित अम्हारी हुआ है। प्रुम्हारी हुआ है। पुमसे कि ये शोद्राशनें कि ये सकते साथ्यू एन Geno क works crazy कि अजया कि अजया के अजया जा हुआ है झाल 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 व्रास्कि युव्रास्कि युव्रास्कि जाओ! अब मैं पासे फिकता हूँ. चौसर खेड़ते समय, सामने वाले के मुख की और ध्यान नहीं होना चाहिए. उसके हाथों की और ध्यान नहीं होना चाहिए. अन्य था वो कपट कर सकते हैं. क्या उस हाथे जैसा तुम्हें मेरे सर पर भी काटा दिखाई दे रहा है? निकाल दू. निकाल दू. निकाल दू. इसका रंग इतना बिन क्यों है? अब क्या उत्तर देंगे, कैसे समझाएंगे, कि सफेद बाल ब्रिद्धत्व का संगेत है, फिर वो पूछेगा ब्रिद्धत्व क्या होता है? कुमार, जैसे आपके छोटे पुराने दाट चूटकर नए दाता आगें, उसी प्रकाव, बालों का रंग बदलकर वो गिर जाते हैं, और उसकी जगह पे नए बाला जाते हैं. वैसे जैसे पेड़ की पत्निया अपना रंग बदलती हैं? वैसे हैं बेलकुल वैसे हैं बेल, सही समय पे आई, युवराज को नेंद आ रही हैं, ले जो. युवराज का ध्यान सुक्ष्म बातों पर हैं, बुद्धी, कशाग रहें और निरिक्ष अन्तिक्ष. आज तो बाट दल गए, किन्तु कल? कल गोशना कर दी जाएगी. राश्प्रसाद में सब सर ढख कराएंगे. और इस्तियां? सर पर मेंदी के पत्तों का लेप लगाएंगी. केश का रंग बदल जाएगा. नहीं देव, क्या हमसे धारत को सच्चाई नहीं बता सकते? अतीत की अलोचाना मनुष्य को उदास करती है. और भविष्य की कलपना उसे निरबल. इसलिए वर्तमान में जियो प्रजापती. मेरे लिए हर वो सत्या सत्या है को सिदार्थ को जीवन की व्यथा का परीचे दे. और हाँ, सिदार्थ को प्रातक काल जगा देना. गुरजन आ रहे हैं. जैसे आपके छोटे पुराने दाट पूर कर नए दाता आगे हैं, उसी प्रका है. बालों का रंग बदलकर वो गिर जा गाए. जो राज, यह सारे ब्राह्मन वेद के आँगे, गुरु कोंडिल आपको शास्त्र के शिक्षा देंगे. गुरु आश्वप्राव, तुम्हें गोड़सावारी सिख्षाएंगे. राजनीती का ज्यान गुरुवर्य तुम्हें देंगे. चंद एवं व्याकरण गुरुवर्य आपको सिख्षाएंगे. यह खगोल शास्त्र के वेद विज्ञान में खुशाल है. आच्छे, यह सारे ब्राम्वन तुम्हारे गुरु है. इनके आदेश का पालन करना तुम्हारा धारम है. इनसे आशिर्वात लो. तो तुम्हें शिक्षा नप्राथ करने का हट छोड़ी दिया. अब से तुम सिद्दात के साथ ही पढ़ोगे. जी, महाराज. क्या रहा था जब यह रात सिद्दात पढ़ाए करने गुरुपल जा रहे हैं, तो मैं अकेला क्या करूंगा? महाराज, हाती और कुवारी का सामने आना अच्छा शगुन है. यह राज, अवश्य महान विद्वान बनेगी. चमा करे, गुरुवरिय, केवल महान विद्वान नहीं, महान राजा बनेगी. ऐसा योद्धा जिसे संपुर्ण भारत वर्ष ने कभी ना देखा। यह क्या है? दीपक. यह दीपक ज्यान और ध्यान का प्रतीक है. वो क्यासे? ज्यान का प्रतीक इसलिए, कि जब यह प्रकाशत होता है, तो हम निकटम जगत को जान लेते हैं. और ध्यान का प्रतीक इसलिए, कि जब यह प्रकाशत होता है, तब सबका ध्यान उसी की और आकरशत होता है. शिक्षा का प्रारंब हम भ्रमनाच से करेंगे, अर्थात ओम के उचारन से करेंगे. जब तक यह दीपक मंगल नहीं हो जाते, सबको चारन करते रहना होगा. पुल्दें! मेरी फेकी गिल्ली सिद्धात कभी ने ढून पाएगा रात तक भी नहीं गिल्ली मेल गाई जाइस्टो ये लोग तुम तो कहते थे कि सिद्धात तुमारी गिल्ली कभी ने ढून पाएगा जून ली ना उसने कषकिली अब तुम अपनी आके बन करो जैना अब तुमारी बार है ई बहुत है एकर էाओ मॲक्र पाएगी Och मिल गए गिल्ली, मिल गए डून ली मैंने, ते दाज से भी कम समय में लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? गिल्ली तो यहां है! सिधार इतनी जल्दी गिल्ली कैसे डूद सकता है? अवश्य इसने कपट किया है इसने हमें दूसरी गिल्ली दिखा दी नई, सिधार तर सत्य कभी नहीं बोल सकता तो मैं सत्य बोल रहा हूँ! ध्यान रहे, मैं जेश हूँ! कपट सिधार नहीं किया है! मेगा, कैसे चला गया? क्या हुआ? सिधार? क्या हुआ सिधारत को? सिधारत को तुमने सत्य कहा? क्या हुआ हुआ थे ज़ात आज़ए लेगा आ अंड़ा हुआ है क्याल लगा हुआ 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 है इस दो लुट ज़ाँ हुआ है मैं सत्य कहा तुमने कबच से खेल जीता महराज को इस बात का पता चलेगा तो उन्हीं कितना दुख होगा जानते हो तुमसे यह पिक्षा नहीं थी मुझे सच कहके हार जाते तो इतना दुख नहीं होता तुम्हारा दंड यह है कि मैं तुमसे अब बात नहीं करूं यही है वो गिल्ली, जो मैने फिकी थी देखो, इसका कोना तूटता है देश्ता के थी काई हुए गिल्ली, दूसरी थी कोपड शिप्ता चे नहीं किया महादिनी देखो, दूसरी थी अम्मा, आप रोक्यों रही हो, माँ? पुत्र, तू सही था, तो तूने प्रतिकार क्यों नहीं किया? क्यों नहीं कहा, कि असत्ते तूने नहीं, तेर्दत ने कहा था? अम्मा, आपी ने तो कहा था, बड़ों का मान रखना, ना चेष्टा को जूटा कैसे कहता? यदि वो जूटा प्रमानेत होते, तो उने डंड मिलता. किन्तु दंड तुझे मिला सिद्धार, सत्ते का आच्रण देवदत में किया, तो सच क्यों नहीं बोला? मैं सच्चा था, इसलिए चुप रहा, क्योंकि सत्ते स्वेम प्रकाशित होता है, उसे कोई चुपा नहीं सकता, ऐसा मैंने इंक गुरुजी कहते हैं. कित्तु वेवार में ऐसा नहीं होता, पुत्र. स्वेम को बचाना मनुष्य कहा करता है. अर्थार्थ, जूटका आच्रण करता है? पुत्र, घरे सोने में भी जब मिलावट होती है ना, तब ही आबूशन बनता है. अब से याद राखूंगा, मा. अब, अच्छा, बता, अब मेरा क्या प्राहिष्य थे, अकारणी तुझे दण्डि दिया. अब, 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 ऑु, पुदर्म मेरा क्या वाका याद राद आज तुम्हारे सूर करुणा से भर है तुम दुख्य हो हाँ, देव, एक बाँ के लिए इससे बड़ा दुख्या होगा, कि वह अपने पुत्र को समझी नहीं पाई ऐसा लगता है जैसे आट साल के उम्र में कोई असी साल का विचारक बंदी देव, पत्थर सामने आ जाएं, तो पेड़ की जड़े भी उन्हें काट कर अपना रास्ता बना लेती हैं किन्तु यह बाला, यह तो अपने बारे में कुछ सोचता ही नहीं, सामान्यम मनुष्य स्वार्थ भी नहीं उसे दर्ण डेकर तुम स्वायम को दुखी कर रही हो पेजाबत, उसे लड़ना सिखाई, सिदार्थ को लड़ना सिखाईए देव, तुम चिंता मत करो देवी, मेरे जीवन का धे यही है कि सिदार्थ भारत वर्ष का सबसे बड़ा योद्धा परे, वो समराठ, सिदार्थ कौतम कहला है